दोस्तों आपने बंदरों को तो पेड़ों पर चड़ते हुए देखा ही होगा और बंदर पेड़ पर असानी से चड़ भी जाते हैं लेकिन अब जिज जानवर के बारे में हम आपको बताने वाले हैं शायद वो आपके होश उड़ा दे मिलिए दोस्तों मरोको में पाए जाने वाली बकरियों से जो अपना खाना पेड़ों के उपर चड़ कर खाती है और इसकी वज़े ये है कि मरोको की जमीन पूरी तरह से रेतीली और बंजर है जिससे बकरियों को जमीन पर खाना नहीं मिलता है इसी के चलते है बकरिया खाने क तलास में पेड़ों पर चड़ जाती है, मुरोक्कों में ओर्गन नाम का पेड़ पाया जाता है, जिसका फल काफी सौधिश्ट होता है, बकरिया अकसर इसी फल को खाने के लिए पेड़ों पर चड़ती है, ओर्गन के फल से ओर्गन तेल बनता है, जिसकी मांग लोगों में क जिससे ये तेल बजार में काफी महंगा बिखता है और जब बकरिया और्गन का फन खा लेती है तो इनके मलीद को इकटा करके और्गन का रस निकाला जाता है जिससे बाद में और्गन तेल बनाया जाता है